हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। How are you all? Hope you all are fine. आज मैं आपके साथ जिस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूँगी वो है Mendelic एसी सीरम और और स्पेक्ट्रा ब्लॉक एस पी एफ फिफ्टी का sunblock जो कि जेनफॉर्म जेनफॉर्म लाइफ साइंस का है। इसमें आपको ट्वेंटी एम एल प्रोडक्ट मिलेगा। Mendelic acid twenty percent serum है और ये सीरम जो है इफ़ेक्टिव है एक्नी स्कार्स के लिए, स्किन ब्राइटनिंग के लिए, एंटी रिंकल भी है, ये इन्होंने क्लेम किया है। और ये प्रोडक्ट अभी मैं टेस्ट कर रही हूँ। और दूसरी जो इनकी प्रोडक्ट है वो है जेनफॉर्म की दिस वन। ये बहुत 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 अच्छा sunblock है, एस पी एफ सिक्सटी है, हाइपो एलर्जिक है, पैराबेन फ्री है, परफ्यूम फ्री भी है, फोटोस्टेबल्स भी है, नॉन ग्रीसी भी है और फोर्टी ग्राम इसमें आपको जो है वो क्वांटिटी मिलेगी। और इसकी वाइट कास्ट जो है वो बिल्कुल नहीं है। इसमें इंग्रेडिएंट जो है वो मेंशन है सारे के सारे और डायरेक्शंस भी आपको दी हुई हैं। और ये वाइट कास्ट बिल्कुल नहीं छोड़ता है और इसकी स्मेल भी बिल्कुल कोई नहीं है। बेस्ट बेस्ट जो है ये sunblock है, ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है। और Mendelic एसिड जो है ये मैंने अभी थोड़ा सा यूज़ किया है। डार्क बॉटल की वजह से शायद आपको भी इतना नज़र ना आ रहा हो, लेकिन अभी हाफ से थोड़ा ज़्यादा है। अभी मैंने इसको सिर्फ टू वीक्स यूज़ किया है। कंप्लीट इसको यूज़ करने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि ये काम करता है या नहीं। इफ़ेक्टिव जो इन्होंने क्लेम किया है जेनफॉर्म लाइफ साइंसेज ने, वो जो क्लेमेशन है वो ठीक है या नहीं। ये थोड़ा सा इरिटेट करता है आपकी स्किन को, तो इसके बाद जो है या तो आप इसको अपने मॉइस्चराइज़र में मिक्स करके लगा लें या ये लगाने के बाद जो है वो मॉइस्चराइज मॉइस्चराइज़र जो है वो लगा लें। इसकी स्किन जो है वो इससे बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो इसकी वजह से जो है वो मॉइस्चराइज़र लाजमी है और इसको दिन को तो बिल्कुल यूज़ नहीं करना, सिर्फ आपने जो है वो इसको रात को यूज़ करना है और दिन में मस्ट मस्ट आपने sunblock जो है वो साथ यूज़ करना है और कोई अच्छा मॉइस्चराइज़र जो है वो लाजमी यूज़ करना है, क्योंकि इससे स्किन जो है वो बहुत ड्राई हो जाती है। तो ये एक्सफोलिएशन के लिए जो है वो ये अच्छा है, बट थोड़ा सा अगर आप स्टार्ट में यूज़ करेंगे तो शायद आपको इरिटेट करे, तो कम क्वांटिटी में यूज़ करें और विद जो है मॉइस्चराइज़र जो है वो यूज़ करें।
आई होप आपको जो है वो अच्छी लगी होंगी प्रोडक्ट्स। बाकी मैं आपको sunblock तो बहुत ही अच्छा है, ये तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। और Mendelic एसी जो Mendelic acid serum है, ये जो है मैं आपको फुल यूज़ करने के बाद बताऊंगी कि आपको लेना चाहिए या नहीं, अफेक्टिव है भी या नहीं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो like, share and subscribe my channel. Thank you so much.